हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हमारे प्यारे प्यारे मोतियों जैसे चमकने वाले दांतों के बारे में। फ्रेंड्स, जब भी दांतों में अचानक दर्द शुरू हो जाए तो क्या करें, अपनाएँगे कुछ घरेलू नुस्खे जिससे जल्द ही मिलेगा हमारे दांतों को आराम। फ्रेंड्स, बीमारी कोई भी हो कभी भी बताकर नहीं आती, अचानक से आ जाती है, जिसमें से एक है हमारे दांत का दर्द। दांत का दर्द बहुत ही ज़बरदस्त दर्द होता है। देखिए, दांत का दर्द जिसने झेला है उसी को पता है, वही अच्छी तरह से जानता है कि दांत का दर्द कितना खतरनाक होता है। फ्रेंड्स, जब आपको थोड़ी सी दर्द स्टार्ट हो जाए ना तो तभी ये अपने घरेलू नुस्खे अपना लीजिए, दांत का दर्द आगे बढ़ेगा ही नहीं, दांतों का दर्द उसी समय वहीं पर रुक जाएगा। और अनदेखा तो बिल्कुल मत कीजिएगा, अगर दांतों का दर्द मसूड़ों तक पहुंच जाए ना तो फिर तो हमें डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा। तो इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखिए। तो कुछ घरेलू नुस्खे हैं तो जिसे हम अपनाएं तो हमें हमारे दांतों पर बहुत ही ज़बरदस्त राहत मिलती है। देखिए, अगर हल्के दर्द में हम इलाज कर लेते हैं ना तो घरेलू नुस्खों को अपना अपना लेते हैं तो हमारे दांत का दर्द बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खे हैं, मैं आपको बता देती हूँ। तो जब भी आपके दांतों में दर्द हो ना तो हमारे किचन में ही बहुत ही ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे दांतों के लिए बहुत उपयोगी हैं। तो जिसमें से एक तो है हमारे घर में इस्तेमाल होने वाला लौंग। तो अगर हम दांतों की सफाई अच्छी तरह से करते हैं तो ये दांत का दर्द कभी आएगा ही नहीं। दो बार ब्रश ज़रूर कीजिए, एक सुबह एक शाम को खाना खाने के बाद, और खाना खाने खाना खाने से पहले भी कर लीजिएगा, फिर तो बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए मैं बात कर रही हूँ नुस्खों की। तो नुस्खों में हम इस्तेमाल करेंगे कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारी किचन में ही मिल जाती हैं, जिसमें है लौंग, हल्दी और अमरूद के पत्ते। खाने में फल का इस्तेमाल भी हम करते हैं, अमरूद के पत्तों का भी हम इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लौंग की। तो लौंग को आपने क्या करना है, एक लौंग लेना है, जिस दांत पर आपको दर्द हो रहा है उस दांत में आप दबा लीजिए और धीरे धीरे जब उसका सत निकलेगा, उसका रस निकलेगा तो आपके दांतों में बहुत ज़बरदस्त आराम मिलेगा। आपको पता चल जाएगा कि आपके दांत का दर्द बिल्कुल गायब हो गया है। दूसरा है प्याज, ये भी हमारी किचन में ही मिल जाता है, आराम से मिल जाता है। तो प्याज को आप कट करके वैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस दांत में दर्द है वहाँ दबा दीजिए, नहीं तो इसका रस निकाल लीजिए, रुई के साथ इसे दांतों पर लगाइए। कुछ देर बाद ही आपको खुद महसूस होगा कि दांत का दर्द गायब। तीसरा है अमरूद। तो अमरूद हम फल में भी इस्तेमाल करते हैं और इसके पत्ते अच्छी तरह से धो कर इसे पानी में उबाल लीजिए और गुनगुना पानी कर दीजिए और उसमें डालिए थोड़ा सा नमक और उससे कीजिए कुल्ला। तीन चार बार आप इस तरह से करेंगे तो इससे भी आपके दांतों को बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा, आप खुद महसूस करेंगे। तो फ्रेंड्स, इन चीज़ों का ध्यान आपको ज़रूर रखना है कि जब भी छोटा मोटा दांत में दर्द हो तो उसे आप आराम से इन चीज़ों का इस्तेमाल करके राहत दिला सकते हैं। और फ्रेंड्स, सबसे जो ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारा जो नुस्खा है ना, वो है गुनगुना पानी, नमक वाला गुनगुना पानी। जब भी आपके दांत में दर्द होता है तो आप क्या कीजिएगा, एक बर्तन लीजिए, उसमें पानी बॉयल कीजिए अच्छी तरह से और उसे गुनगुना होने तक ठंडा कीजिए। और फिर क्या करना है, उसमें डालना है हमें नमक। सेंधा नमक डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया है। तो एक गिलास लीजिए, उसमें वन फोर्थ टी स्पून के करीब आप उसमें नमक ऐड कीजिए और उसे पानी को पी लीजिए। मतलब पीना नहीं है, पानी को मुंह में रखना है। कुछ सेकंड के लिए मुंह में आप पानी को रखिए और आपकी दांतों की होगी सिकाई। तो उस सिकाई से आपके दांतों को मिलेगा बहुत ही ज़्यादा आराम। तो एक गिलास पानी आप गुनगुना करके उसमें डालिए नमक और उसकी कीजिए सिकाई। तो दांतों का जो दर्द है आपका, जो आप मैं मतलब कि बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, तो वो आपका दर्द मिनटों में गायब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इन बातों का आप ध्यान दीजिए। तो झटपट से ये पेन को रिलीफ देने वाली चीज़ें हैं, इस्तेमाल कीजिए, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। आपको डॉक्टर के पास बिल्कुल भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आजमाए हुए नुस्खे हैं, आप इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद ब खुद जान जाएंगे। तो ब्रश आप सुबह और शाम को ज़रूर कीजिए, अपने दांतों को रखिए क्लीन। दांत क्लीन है तो आपके दांतों में कभी भी दर्द नहीं होगा।